परस्टबाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्रायजक है केमसी हैं सिटी एंड केमसी कैंसर इंस्टिट्यूट उत्री भारत का आधुनिक्तम सुविधाओं से यूग्द चिकित सा संस्थान बाकपत रोड मेरट नौशकार मैं हुरे विशर्म और आप देख रहे हैं फॉस्टबाइट डॉट टीवी मेरट जिले में कोरोना अपने पाउं बुरी तरह से पच्छार चुका है संक्रमीतों का आंकड़ा जहां 165 तक पहुंचा है वहीं कोरोना से मरने वाले मेरट वासियों के संक्या आठ हो गई है बीते दिवस बिजनौर के एक चिकत्सक की मौत के बाद मेरट में मरने वालों का आं सामले आएं ऑग जिलादीकार आनिल धीगराण ने मीरट जिले में कोरान की तॉर इद्यं में भी हैं और सभी का जो है अच्छे थे हमारे डॉक्टर सो रूंकी टीम कर रही है समय पे जो है उनका जो है उप्चार किया जा रहा है और मुझे उमीद है कि अगले तीन दिन में ऐसे और पेशेंट की हम लोग ने इडेंटिपाइड कर लिए हैं इनको लगबग 14 दिन होन अघेंट करता है कि तेन ही अगा Nikki Sonar को सब्सीन में हमारे जो स्राइभ थे होस्पिटल के उटने की यह ओग है इनails रा welded जो है 60 कि तीन दिन पहले एक जो नबीन मंदी में विकरेता तो हमारा मेन मकस्त यही रहता है कि जब भी किसी का कोई कौरना पॉजिटीव आता है तो हम लोग उसमें जो है अपनी सर्वलेंट सेज करके उनके जो परिवार के मिलने वाले होते हैं उनको कंटेन करने के लिए अडेंटिफाइट करके उनको इंटिटूश्म कराते हैं और स परिवार के उनको अडेंटिफाइट किया जाए और उनको इंटिटूश्म कराइट कराके तीन दिन बाद उनका तैंपलिंग कराया जाए अगर वो भी पॉजिटीव आते हैं तो फिर उनको इसलेशन बाड में शुट किया जाए और अगर नेगिडिव रहते हैं तो 14 दिन करते हैं 14 दिन तक अगर कोई और नए केस नहीं आता है तो वो हमारा जो हाटकोट एरिया इन हमारा और ऑटकोट एरिया पारन जो हाता है और कि नहीं मैं तो हमारे जो हमारे मीं दून रहा है उसके हम लोग शुट करा लेंगे और इसके अलाबा जो है हमारा जागरिती विहार में एक केस आया है जेल चुंगी माया उनको भी हम लोग ने होटकोड दिख लेक कर लिया है और वहां भी हमारे जो है फोर फोर तैनात उसे वहां भी हमारी तीलिंगी कारवाई आरम खोगई है और सैनिटाइज़िजिशन की करवाही है जो पर्टीगुलर खर या जैसे मंडी होती है तो उसको हम लोग सैनिटाइज कराते है और प्लस उसके आग पास का जो हमारा होटकोड बनता है उसको भी हम लोग सैनिटाइजिदाग चीम लिगतन की और पायव गे जो पहले भी इसमें कारभवाई की है इसमें हम लोगों जो रिडेलर जाते थे जो इंडिविजुल कस्मर जाते थे उंपे प्रतिबंग पिया था और इसके अलावा जो है हमारे जो दो गेट हैं उनमें पहले एकी गेट से आजमनता अब हमने दूसरा गेट भी फिलवा रख सब्सक्राइब के जो जो पिएफ्टे हमें के लिए थे यह अधिए जो तो हम लोगों बाइड करके कर रहे हैं और मुझे उम्यज़ा कि कल तक एम लोगो फिड़ने की और यह उनको बाहरे जितनी भी आप एक प्राइब्टे निद्सितने वी जितने भी निदेवार के पा और उनको पराइडी बेसित पे हम लोग परमिशन भी जारी कर रहे हैं यह थे मैंने स्वयम कल जो है दिल्ली मेरे टेक्ष्प्रेस के लिए राटी एक लिए डेडिकेटिट प्रीडर के लिए इनके लिए परमिशन जारी कर दिया है यह लोग अपना इंसीटु प्रोजेक्ट इतने हमारे कितान भाई है उनके लिए यह खरीट जो है 31 थेंटर चल्राए है उनके आगमन में आने जाने में कहीं कोई रोग नहीं और कहीं कोई अथी अभी तक हमारे संग्यान में कोई शिकायद भी जगाई चल्राए ह। अब तक कुछ मिल जाएगा उलत अप्रमिशन जारी करें जो उनको भी परमिशन जारी करें इतके लिए मुख्या दिगारी की अजिक्स्ता में हम लोग ने कमीटी करें इसके अलाव आज शहर के बीचों बीचस्ति भगवत पुरा जंडे वाली की दुकान के निकड़ भी एक स्वास्ति भाग की टीम ने उसे कुरंटाइन सेंटर भेज दिया है इसी क्रम में भाजपा के नगर निगम के सभासत पंकज गोएल के भाई विपल गोएल भी पॉजिटिव पाए गए है स्वास्ति भाग की टीम उन्हें अपने साथ ले गई है विपल गोएल का परिवार शीष महल में रहता है बता जा रहा है कि वह गाजयबद एक इंस्टिट्यूट को देखते हैं वहां कॉरंटीन सेंटर में आने आने से वह संकर्मन की चपेट में आ गए इन दोनों ही इलाकों को सील कर सेनिटाइब्स करने के तैयार की जा रही है उधर अपर्म ग्रह सचीर अवनीश अवस्ति ने कहा है कि उद्योगों को चालू करने के निर्देश दिए अभी फिलाल इस खबर में इतना ही आप देखते हुए फस्ट बाइड़ टीवी नमस्कार